नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपको बहुत ही जबरदस्त वीडियो से रूबरू कराने वाले हैं। रोज ये शब्द बोलकर पानी पिए, राजा जैसी जिंदगी जिएंगे और कभी भी धन की कमी नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आपने ये चीज बहुत ही ज्यादा महसूस की होगी, फील की होगी कि जब भी कभी आप अपनी कोई भी समस्या लेकर किसी भी पुजारी या फिर शक्तिशाली व्यक्ति जैसे कि तांत्रिक आदि के पास जाते हैं तो वह आपको पानी को झाड़कर यानी कि उसमें फूंक मारकर आपको वह पीने को देता है और आपकी समस्याएं चुटकी बजाते ही हल हो जाती हैं। कभी-कभी इस प्रकार की चीजों को फूंक मारकर या फिर पानी के अलावा भी वस्तुएं होती हैं जिन्हें आपको वशीकरण के लिए या फिर अन्य किसी कार्य के लिए आपको देता है, जैसे कि इसे फूंक मार देने के बाद कोई पोटली को टांग दें, कोई चीज को अपने घर में छिड़क दें या फिर किसी के रास्ते में डाल दें तो वह व्यक्ति वशीकरण वशीभूत हो जाता है। क्योंकि दोस्तों, इस सृष्टि में अपनी ऊर्जा को किसी दूसरी चीज में ऊर्जा में अगर आप मिला देते हैं तो बहुत ही शक्तिशाली प्रभाव से आपके जीवन में बदलाव लेकर आती है। जिस प्रकार से किसी भी पेड़ या पौधे के बीज को जमीन पर डाल देने से जब उसमें सांस यानी कि ऑक्सीजन यानी कि वायु को मिलाया जाता है तो उसमें से पत्तियां फूट जाती हैं और एक नए पौधे का विस्तार होता है। उसी प्रकार से जब व्यक्ति अपनी सांसों पर नियंत्रण करता है और अपनी मंत्रों की शक्ति के साथ उसमें अपनी शक्ति मिलाता है तो वह वह पा लेता है जिसकी वह कामना करता है। यहाँ तक कि योग में भी इतनी शक्ति होती है, जैसे कि अनुलोम विलोम, जिसका आपने नाम बहुत सुना होगा। यदि आप सुचारू रूप से सही ढंग से अनुलोम विलोम करते हैं, अपनी सांसों की क्रियाओं को संपूर्ण तरीके से करते हैं, तो आपके शरीर में सकारात्मक प्रभाव होने लगते हैं। उसी प्रकार से अगर आप मंत्रों की शक्ति को भी इसमें मिला देते हैं तो आपके जीवन में होने वाले सकारात्मक बदलावों से आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको पानी पीने का एक ऐसा नियम बताने वाले हैं, एक ऐसे शब्द के बारे में बताने वाले हैं जिसे बोलकर अगर आप पानी पीते हैं तो आपके जीवन में सकारात्मक प्रभाव आने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दोस्तों, जिस प्रकार से एक व्यक्ति के जीवन का मूलभूत आधार है उसकी सांस, उसी प्रकार से एक और मूलभूत आधार है जल। जी हाँ दोस्तों, अगर जल है तो ही जीवन है, अगर सांस है तो ही आप जिंदा हैं। इसीलिए आज हम आपको एक ऐसे शब्द के बारे में बताएंगे जिसे बोलकर आप अगर पानी पर फूंक मारते हैं तो पानी अभिमंत्रित हो जाता है। और जब आप दूसरा स्रोत यानी कि जल, ऐसे जल को अगर आप ग्रहण करते हैं तो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव होने लगते हैं। जो भी आपकी मनोकामना है, दिल में आपकी छुपी हुई कामना है, जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, वह आपकी जल्दी पूरी होने लगती है। उम्मीद करते हैं कि अब तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो इसीलिए हम आपको बताते हैं कि आपको वह कौन सा शब्द है जो बोलना है और क्या वह क्रिया है जो आपको करनी है। दोस्तों, सुबह सुबह जब आपकी नींद खुले उसके बाद आप अपनी नित्य क्रियाओं से निर्मित होकर अपने घर के बाथरूम में जहां आप स्नान करने के लिए जाएंगे, स्नान कर लेने के बाद आप अपने, अगर आपका कोई गुरु है तो उन्हें याद करें, अगर कोई कुल देवी या कुल देवता है तो उन्हें याद करें। उसके बाद आप स्नान आदि कर लेने के बाद वहीं बाथरूम में खड़े होकर चाहे तो कोई बर्तन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, अन्यथा आप अपने हाथ में ही थोड़ा सा जल लें, इतना जल लें कि आप उसे पी सकें और उसे अपने नाक के पास रखें ताकि आपकी सांसें उस जल के साथ मिलती रहें। और फिर आप बोलें, इस शब्द को बड़े ही ध्यान से सुने दोस्तों, ये शब्द है, आपको क्या बोलना है? आपको बोलना है, हे पवन पुत्र हनुमान। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि सांस, वायु, ऑक्सीजन, इसकी हमारे जीवन में कितनी महत्वता है और अगर आप इन्हें किसी खास शब्द या मंत्र के द्वारा अभिमंत्रित करते हैं तो उसका प्रभाव कितना पड़ सकता है। वहीं पर पवन के पुत्र बजरंगबली हनुमान को याद करते हुए आपको बोलना है, हे पवन पुत्र हनुमान। उसके बाद आपको अपने मन की दबी हुई इच्छा को बोलना है, अपने मन की मनोकामना को यानी कि दबी हुई इच्छा को बोलने के तुरंत बाद आप अपने नाक से एक बार सांस दें उस पानी के ऊपर, उसके बाद एक बार अपने मुंह से फूंक मारकर उस जल को तुरंत ही पी जाए और उसके बाद आप अपने घर की दिनचर्या को नियमित रूप से पूर्ण करें। जो भी अपने काम धंधे पर जाते हैं, घर का कार्य करते हैं, जो भी करते हैं वह करें। और आपको ये क्रिया प्रतिदिन करनी है। आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपकी मनोकामना पूर्ण होने लगती है और आपको सकारात्मक प्रभाव और बदलाव अपने जीवन में और अपने घर में आपको देखने को जरूर मिलेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें हमें इजाजत। धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।